विदेशी प्रतिनिधिमंडल के कश्मीर जाने पर विपक्ष भड़का हुआ है। दरअसल प्रतिनिधिमंडल के दौरे पर विपक्षी पार्टी ने तीखी आलोचना की है। राहुल गांधी ने यूरोपियन यूनियन सांसदों के कश्मीर दौरे को लेकर सवाल उठा दिए हैं और सवाल किया है कि आखिरकार कश्मीर दौरे के लिए यूरोपियन यूनियन सांसदों का स्वागत क्यों हो रहा है, जबकि भारतीय सांसदों को वहाँ जाने से बैन है और इसमें कुछ तो गड़बड़ है। तो ट्वीट के जरिए ये वार पलटवार यहाँ पर राहुल गांधी का हुआ है। सरकार पर लगातार Article370 को लेकर हम देख रहे हैं कि किस तरह से राहुल गांधी और विपक्षी पार्टियाँ सरकार पर हमलावर हैं और इस बीच एक और हमला प्रतिनिधिमंडल के दल को लेकर यहाँ पर किया जा रहा है सरकार पर कि आखिरकार क्यों वहाँ पर इस तरह से प्रतिनिधिमंडल के सदस्यों का स्वागत हो रहा है और अपने भारतीय सांसदों को वहाँ पर जाने से रोका जा रहा है और ऐसे में ये सब कुछ कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ का इशारा कर रहा है। तो जानकारी दे दें कि इससे पहले सोमवार को ये जो प्रतिनिधिमंडल दल है वो प्रधानमंत्री NARENDERMODI से भी मिला, उनसे भी मुलाकात की और किस तरह का माहौल जम्मू कश्मीर में चल रहा है इसको लेकर उन्होंने वहाँ पर बातचीत की है। जमीनी स्तर पर अभी प्रतिनिधिमंडल देखना चाहता है कि क्या धारा तीन सौ से सत्तर से जुड़ी सभी जो बातें अब तक बतलाई गई हैं, क्या उनमें हकीकत है और क्या उनमें झूठ कहीं ना कहीं बोला जा रहा है। तो स्थानीय लोगों से मुलाकात करने का मकसद यहाँ पर यही है कि लोगों से पूछा जाए कि आखिरकार क्या सच में धारा 370 हटने के बाद स्थिति भयावह है, क्या लोग डर के माहौल में हैं।